हेलो एवरीवन, माइन नेम इज रेंजेन कुमार, वेलकम बैक तू माइ यूटूब चैनल, अभी हम लोग क्लास 10 में लाइफ प्रोसेस में नूट्रिशन इन प्लांट्स तक कम्प्लीट कर लिये हैं, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग नूट्रिशन इन एनिमल्स क के नूट्रिशन का बात करते हैं, तो हम लोगों को मालूम है, कि जो अनिमल्स है, वो हेटरो ट्रॉफिक मोड अफ नूट्रिशन है, अनिमल्स अपना खाना खुद प्रिपेर नहीं करता है, वो बल्कि दूसरे और्णिसम्स पर डिपेंड है, अपने फूड के लिए, अप हम लोग सबसे पहले बात करें, अनिमल्स का, तो अनिमल्स को हम लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड किये है, अनिमल्स को हम लोग तीन कैटेगरी में क्लासिफाई किये है, जो पहला कैटेगरी है, वो कहलाएगा हार्वी वोरस अनिमल्स, दूसरा कहलाता है कार्णि वोरस animals और तीसरा कहलाता है omnivorous animals जो herbivorous animals है वो सिर्फ plant या plant की product खाएगा जैसे कि वो leaf को खाएगा fruit को खाएगा मतलब वो सिर्फ plants को ही consume करेगा वैसे organisms को हम लोग herbivorous बोलेंगे दूसरा होता है carnivorous animals या carnivorous ऐसा animals जो सिर्फ दूसरे organisms को मार कर खा रहा है यानि कि सिर्फ meat खा रहा है flesh खा रहा है उसे हम लोग बोलेंगे carnivorous animals ऐसा organism जो plants को भी खा रहा है animals को भी खा रहा है वो कहलाएगा omnivorous animals अलग अलग example है herbivorous animals का carnivorous animals का omnivorous animals का यहाँ से देख लेंगे theoretical part herbivorous carnivorous and omnivorous अब देखो यह जो animals का nutrition है इसका different steps होता है जैसे जो पहला steps है nutrition का वो कहलाता है ingestion देखो ingestion का मतलब होता है intake of food या हम लोग बोलेंगे process of taking food into the body is called ingestion ingestion के बाद जो next steps आता है nutrition का वो कहलाएगा digestion डाइजेशन में क्या होता है देखो जो भी food हम लोग consume कर रहे हैं वो complex food है हैना उसका breakdown करके उसको simple में तोड़ना है जो भी हम लोग food consume कर रहे हैं वो insoluble है उसका breakdown करके उसको soluble बनाना है इसी को हम लोग digestion बोलते हैं तो digestion का definition क्या हो गया? digestion का definition हो गया simple complex food को simple में तोड़ना या बोल सकते है complex insoluble food को simple soluble food में तोड़ना is called digestion और यह दूसरा steps and nutrition का अब जो हमारा digestion के बाद next step आता है वो कहलाएगा absorption देखो digestion में हमारा जो food है वो simple soluble बन चुका है अब वो क्या होगा absorption होगा absorption होगा मतलब कि हमारा जो elementary कनाल है intestine वहाँ पर food absorb हुआ absorb होके अब वो चला जाएगा intestine से कहां जाएगा blood में चला जाएगा और blood में जाके पुरे body के हर एक cell के पास जो food है वो पहुँचेगा तो यह जो body के हर एक cell के पास पहुँचना इसे हम लोग assimilation बोलते हैं assimilation में क्या होगा जो भी food है वो पुरे body के cell के पास पहुँचेगा उस food से energy को obtain किया जाएगा and lastly जो step आता है वो कहला है इजेशन इजेशन में क्या होता है देखो ऐसा नहीं है कि जितना भी food हम लोग खाए सब को digest कर लिए कुछ undigested food बचा हुआ है उस undigested food को body से remove करना उस undigested food को body से निकालना उसे हम इजेशन बोलते हैं तो यह सारा steps है nutrition का देखो ingestion digestion absorption assimilation and egetion these are the different steps of nutrition in animals हम लोग जब unicellular organisms का nutrition पढ़ेंगे या हम लोग जब multicellular animals का nutrition पढ़ेंगे तब हम लोग देखेंगे कि unicellular animals जोकि सिर्फ एक सेल का बना हुआ है उस में भी ये सारा step हो रहा है multicellular animals जोकि बहुत सारे सेल का बना हुआ है उसके अंदर भी ये सारा steps हो रहा है तो आइधर हम लोग unicellular का बात करें या multicellular animals का बात करें सब में nutrition का जो steps है वो होगा different क्या है तो यहां पे जो different है वो है unicellular organisms में unicellular animals में एक ही cell सारे nutrition का steps परफॉर्म कर लेगा लेकिन multicellular animals में अलग-अलग nutrition के steps के लिए अलग-अलग cell अलग-अलग organ involved रहेगा आज हम लोग इस video lecture में complete करेंगे unicellular animals का nutrition जो की हम लोग को class 10 में एक बहुत ही important concept को पढ़ना है जिसका नाहे nutrition in amoeba hope आपको यहां तक समझ आया है different steps of nutrition and organisms का classification on the basis of eating habits चलिए start करते है nutrition in amoeba तो हम लोग देखेंगे nutrition in amoeba देखें यह जो amoeba है यह एक unicellular animals है यह हम लोग बोलेंगे unicellular organisms है amoeba के पास heterotrophic में भी holojoic mode of nutrition है हम लोग जब nutrition पढ़े थे तो हम लोग पढ़े थे कि heterotrophic mode of nutrition तीन टाइप का है amoeba में होता है इसलिए हम लोग बोल रहे हैं amoeba के पास holojoic mode of nutrition है अभी तक हम लोग देखें amoeba का food है मतलब कि वो tiny microscopic plants और animals को consume करता है देखिए amoeba का जो mode of obtaining food है उसको हम लोग phagocytosis बोलते है phagocytosis phagocytosis का मतलब होता है cell feeding phagocytosis का meaning है cell feeding यह amoeba का जो methods है food को obtain करने का वो कहलाएगा phagocytosis तो यह general introduction है amoeba के बारे में हम लोग क्या क्या देखें amoeba unicellular है amoeba के पास holojoic mode of nutrition है amoeba aquatic है और amoeba का जो method है food को obtain करने का वो phagocytosis कहलाता है amoeba पानी में रहता है और उसके surrounding में जो भी छोटे-छोटे plants और animals present है amoeba उसी को खाता है उसी को consume करता है देखिए अब different steps of nutrition in amoeba सबसे पहले अगर हम लोग बात करें amoeba में ingestion कैसे होता है देखो हम लोग को मालूम है ingestion का मतलब होता है the process of taking food into the body या simply intake of a food is called ingestion देखिए amoeba के पास कोई भी specialized structure नहीं है जिससे कि वो food को लेके खा ले amoeba के पास mouth भी नहीं है है ना amoeba के पास जो मू होता है वो भी नहीं है तो amoeba ingestion कैसे करेगा वो देखिए amoeba के पास एक structure होता है यह tiny finger like projection देखिए यह simply amoeba का structure भी हम बना रहे हैं यहां पर amoeba का nucleus है मान लिजए amoeba का nucleus है यह amoeba है क्या है यह amoeba पानी में present है देखिए मान लोग पानी में यह food है food particles है यह अब amoeba ingestion कैसे करेगा तो amoeba के पास ना तो कोई mouth है amoeba के पास ना तो कोई specialized structure इसे के food को निकालके वह मुह में रख ले हैना mouth ही नहीं है कोई structure नहीं है amoeba एक tiny finger like projections को बनाता है हैना यह finger like projections है जिसका नाम है pseudopodia pseudopodia या इसी को हम लोग बोलते है false fit pseudo मतलब होता है false और podia मतलब fit false fit बोलो यह false leg बोलो सब एक ही हैना सबका meaning एक ही है तो amoeba क्या करता है finger like projections को निकालता है जिसका नाम है pseudopodia और surrounding में जो food present है यह कोई plant भी हो सकता है कोई animal भी हो सकता है जो की amoeba as a food उसका use करेगा तो pseudopodia निकालेगा यह false fit है यह pseudopodia इस food को engulf करने में help करेगा है ना pseudopodia helps in engulfing of food तो यह first steps and nutrition का that is ingestion जो की amoeba कर रहा है आप लोग को याद रखना है amoeba कैसे करता है pseudopodia का use करके surrounding water में जो food present है उसको engulf कर लेता है उसके बाद ingestion के बाद दूसरा steps आता है digestion digestion में जैसा कि आपको बताए complex food को simple में तोड़ना is called digestion देखो यह जो amoeba है यह amoeba क्या किया pseudopodia का use करके food को अपने अंदर ले लिया surrounding में water present है तो कुछ water भी amoeba के body के अंदर गया होगा वसी तरह amoeba एक temporary stomach भी बना देता है यह amoeba का body है amoeba का nucleus है मांग लो amoeba जो food को consume किया वो यह food है है और यह temporary structure बनाता है यह amoeba का temporary stomach हम लोग बोल सकते हैं जिसे हम लोग food vacuoles बोलते हैं vacuoles यह जो amoeba है यह food vacuoles का formation कर लिया है food vacuoles temporary stomach है amoeba का इसी के अंदर amoeba का digestion होगा कैसे digestion होगा तो यह जो amoeba unicellular organisms है इसका यह जो cell का cytoplasm है इस cytoplasm में present है digestive juices जो digestive juices से चला जाएगा amoeba के food vacuoles के अंदर यह हम क्या दिखा रहे है यह हम दिखा रहे है amoeba का जो cytoplasm है cytoplasm में digestive juices present है जो digestion में help करेगा वो चला गया food vacuoles के अंदर अब यहां पे जो food particles amoeba ingulf किया है उसका हो रहा है digestion जो चीज बोल रहे है एक एक चीज पर गौर करना cell के cytoplasm में present है digestive juices digestive juices cytoplasm से चल गया food vacuoles के अंदर और food vacuoles के अंदर हो रहा है digestion अब जैसे ही digestion complete होगा यह food vacuoles disappear हो जाएगा खतम हो जाएगा बताए न यह जो food vacuoles जो की food vacuoles का formation कैसे हुआ food जैसे ही amoeba ingulf किया उसके साथ कुछ water भी एंटर किया और वो दुनों temporary stomach बना लिया जिसका नाम है food vacuoles अब इसके बाद तीसरा step होगा digestion के बाद जिसका नाम है absorption कि देखो absorption में क्या होगा यह जो मेरा food vacuoles के अंदर digestion हो गया food का वो अब absorb होगा absorb होने का मतलब है कि यह पूरे amoeba के जो cell है वो वहां पर absorption होगा हना कैसे होता है absorption तो absorption होता है diffusion के process है कैसे होता है absorption diffusion के process है याद रखना amoeba में जो absorption है वो diffusion के थ्रू होता है जैसे यह amoeba का body है amoeba का nucleus हो गया यह amoeba का body है यहाँ पे जो मेरा food vacuoles है इसके अंदर food का digestion हुआ इसका अब हो रहा है absorption और absorption का जो process है वो होता है diffusion के तरूफ diffusion आप लोग diffusion का definition जानते होंगे diffusion का मतलब होता है movement of molecules from higher concentration to its lower concentration ऐसे हम लोग समझ सकते है कि यह food vacuoles के अंदर food है उसका digestion हुआ है यहाँ पे food का higher concentration है और cytoplasm में lower concentration है तो higher concentration से lower concentration के और move करेगा इसी को हम diffusion बोलते है और यहाँ पे जो absorption का process है वो complete होता है और absorption के बाद जो food vacuoles है वो disappear हो जाएगा digestion के बाद ही वो disappear होने लगता है उसके बाद next step आता है जिसका नाम है assimilation देखो assimilation में क्या होता है जो भी absorbed food है वो वो पूरे cytoplasm में fell गया पूरे cytoplasm में चल गया अब जो amoeba का amoeba है उस absorbed food को use करेगा energy obtained करने के लिए है ना energy का obtained कर लेगा उसके बाद उस energy का use करेगा growth में reproduction में use करेगा और जो भी amoeba का damaged cell है एक तो एक ही cell का बना है एक ही cell सारा काम कर रहा है उसका repair करेगा इसके metabolism में उसका use करेगा assimilation में क्या होगा amoeba का cell का growth होगा है ना cell का size बढ़ेगा यह amoeba है amoeba का growth होगा मतलब growth होना ही हम लोग बोल सकते है assimilation का निशानी है growth in size अब देखो amoeba क्या किया उस food से energy obtained किया उस energy का use करके growth कर रहा है उस energy का use करके reproduction करेगा एक cell से दो cell में divide हो जाएगा और हो गया assimilation अब finally जो last step आता है जिसका नाम है digestion देखो amoeba के पास जो भी undigested food बचा उसको क्या करना है body से remove भी करना है लेकिन amoeba के पास कोई भी specialized structure नहीं है जिसे कि वो उस undigested food का removal कर सके तो क्या होता है amoeba के body में जो भी undigested food materials है वो एक जगा collect जब हो जाएगा मतलब amoeba के body में जब considerable amount of undigested food जमा हो जाएगा तो वो एक जगा collect हो जाएगा एक जगा collect होने के बाद जो amoeba का cell membrane है यह cell membrane है यह rupture होगा cell membrane के rupture होने के बाद जो भी undigested food है वो बाहर निकल जाएगा यह जो undigested food था यह बाहर निकल गया और हम लोग बोलेंगे amoeba में eagation हो गया undigested food removes out and the process of eagation completes और यहाँ पे जो amoeba का nutrition है वो complete होता है आप लोग को exam में हर एक step को explain करना है यह diagram इस topic के अंदर जरूर बनाना है आपको full में full marks मिलेगा और जो भी चीज हम बताए है वो एक एक चीज आपको copy में लिखना है तो यह amoeba का nutrition होता है देखिए इसके अलावा एक और unicellular organism से जिसका नाम है paramecium उसका nutrition आप लोग को देखना है हम लोग देखते हैं paramecium में क्या होता है यह आप लोग बना लिजे copy में स्क्रीन सोट ले लिजे इसका और देखिए आगे paramecium nutrition in paramecium देखिए paramecium भी एक unicellular organisms है यह भी पानी में रहता है देखिए paramecium के पास तो pseudopodia नहीं है है ना false fit नहीं है यह कैसे food को indulge करेगा वो देखो paramecium के पूरे body में present रहता है सीलिया यह सीलिया क्या है तो यह hair like structure है जो कि paramecium के पूरे body को cover करके रखता है और यह सीलिया continuously move करते रहता है यह यह paramecium का mouth हो गया पानी में है यह paramecium paramecium का body का structure कुछ ऐसा होता है यह paramecium है तो paramecium में क्या होगा ingestion का process कैसे होगा ingestion तो ingestion का process होगा सीलिया के movement से यह सीलिया क्या है यह hair like outgrowth है hair like outgrowth है जो कि paramecium के पूरे body में present है जैसे हैं यह सीलिया move करेगा तो जो surrounding में present food particles है यह food particles को ingulf कर लेगा और यह mouth के द्वारा और mouth से आ जाएगा वो body के अंदर है यह जो food particles है सीलिया के movement के द्वारा body के अंदर आ गया ingulf हो गया है अब देखो यह जो ingulf हो गया इसके बाद further जो भी nutrition का process होता है ingestion के बाद digestion digestion के बाद absorption absorption के बाद assimilation और assimilation के बाद digestion यह सारा process as it is चलेगा जैसा कि हम लोग amoeba के अंदर पढ़े तो यह था nutrition in amoeba and paramecium इसके बाद आने वाले video lecture में हम लोग देखेंगे multi cellular organisms का nutrition और हम लोग को mainly पढ़ना है nutrition in human beings human beings में कैसे nutrition होता है कैसे यह सारा steps cover होगा यह सारा चीज देखेंगे hope आपको nutrition in amoeba and nutrition in paramecium समझ आया होगा अगर आपको इस topic का hand written news चाहिए तो मुझे DM करिए description box में मेरा contact number दिया हुआ है आपको इसका hand written news मिल जाएगा thanks all अगर आपको बार आपको आपको झापको यह अगर आपको इस आपको 群ाँ